हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यासमी बीते दिन हुए वर्ल्ड कप 2019 समी फाइनल में न्यूजिलांड ने मैच का रुख बदलते वे भारत को करारी मारती थी जिसके बाद भारत का फाइनल में जाने का सपना चकना चूर हो गया वहीं अपनी टीम की इतनी बुरी हार को देखकर हर भारतीय फैन काफी निराश है हाला कि वॉल्ल कप से बाहर हो जाने के बाद भी फैन्स अपनी टीम की जम कर तारीफ करते नजर आए ऐसे में भाला बॉलिवुड कैसे फीचे रह सकता है जैसे ही भारत ने सेमी फाइनल मैच गवाया वैसे ही बॉलिवुड स्टार्स ट्विटर के जरीए भारतीय टीम की सपोर्ट में उतर आए हर किसी ने टीम के जजबी की तारीफ की लेकिन कहीं न कहीं सब दुखी भी दिखे चलिए दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ ट्वीट आमिर खान ने ट्वीट कर लिखा विराट हमारी किसमत खराब थी शायद आज हमारा दिन है ही नहीं मेरे लिए आप वोल्ल कप 2019 का किताब पहले ही जीच चुके हो क्योंकि आप समी फाइनल में पहुँशने वारी टीमों में सबसे आगे थे आप बहुत अच्छा खेले लेकिन काश कल वारिश ना हुई होती तो शायद हम ये मैच भी जीच जाते इस सब के बावजूद भी हमें आप पर नाजथ है वहीं अमिता बच्चन ने भी टीम इंडिया और काप्टन विराद की खुब तारिफ की अमिता बच्चन ने ट्वीट कर लिखा आप लोगों ने आज चैंपियंस की तरह कमाल का खेल खेला इससे पता चलता है कि आप में काभीलियत है रिजल चाहे जो भी हो मेरे लिया आप दुनिया के सबसे भेटरी इन्टीर हैं और हमेशा रहेंगे इसके अलावा अनुपम खेल ने लिखा भार्तिय प्रकेट टीम का अभार की आपने हमें इतना शांदार खेल दिखाया और आपने अच्छा प्रयत ने किया आपने बहुत अच्छा खेल खेला आपने हमें एक साथ बांधे रखा आपने हमें भार्तिय ता लाई इसके अलावा आपने हमें तिरंगा लाया आप हमेशा हमारे हीरो रहेंगे हम आप से प्यार करते हैं इतना ही नई सुनेल शेटी ने लिखा जडेजा और धोनी ने बहुत अच्छा प्रयास किया हम बहुत नजदीक रहे लेकिन हम बहुत दूर हो गए दिल दुख रहा है बता दे के इनके अलावा अर्जुन, रामपाल, साराली खान और वरुल धावन जैसे स्टाल्स ने भी टीम इंडिया की हार पर अपना रियाक्शन दिया है भले ही भारतिय टीम फाइनल में अपनी जगा नहीं बना सकी लेकिन इस बात की खुशी भी है कि टीम ने वोलकप 2019 में बेहतरीन प्रदर्शन करके हर भारतिय का सिर गर्व से उच्छा किया है वैसे आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं